गुड मॉर्निंग यूजुअली हम अपना वीकली अपडेट सैटरडे को डालते थे, पर अब की बार से हम संडे को डाला करेंगे। लोगों की रिकमेंडेशन यही है कि संडे को ज़्यादा लोग देख पाते हैं। तो मैं इस समय क्यू कैनल्स में हूँ और मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग दिखाना चाह रहा था कि ये जो क्यू कैनल्स हैं फाइनली एम्प्टी हैं। यहाँ पे हमारे अडॉप्टेबल डॉग्स थे जो बड़े टाइम से दिल्ली जाने की वेट कर रहे थे। फाइनली इस हफ्ते कुछ दिन पहले वो दिल्ली चले गए हैं। दौलत राम जी और संजय उनको लेके गए हैं। अब यहाँ से वो अपना जो इंडी लव नामक एक बोर्डिंग है वहाँ पे है और उनका जो अब यूएस कनाडा वो चले जाएंगे। तो ये जो एरिया ये आप देख रहे हैं ये हमारा नया ऑपरेटिंग टेबल है। तो जो भी हमारे आउट पेशेंट्स आते हैं या जो भी इमरजेंसी केसेस आते हैं आगे से यहीं पे ट्रीट किए जाएंगे। कल रात को आपने देखा होगा हमारा एक डॉग आया था बहुत बड़े मैगेट वुंड के साथ, तो उसका ज़मीन पे ट्रीटमेंट हुआ था, तो वो सब अब चेंज हो जाएगा। ये हमारा क्लिनिक है। क्लिनिक में हमारी एक जो नई एडिशन है वो है ये ओटी लाइट, जिसके लिए हमें डोनेट किया गया और अब हमारी सर्जरीज और बेहतर होंगी। आप देखेंगे हमारे ओटी में एसी भी है और ओटी लाइट भी है और धीरे धीरे बेहतर हो रहा है। अभी डॉक्टर अंकित आपको एक और गुड न्यूज़ इस बारे में देंगे। बाय the way मैंने सारे जो अपडेट्स हैं आपकी बार लिख लिए हैं। राधा आप इनको ईनी मीनी माइनी मो को बाहर लाओगे जब भी? और बेगल कहाँ है? ठीक है, हाँ ले आना दो मिनट में। मैं आपको इससे मिलवाऊँ ड्यूड से। ड्यूड की हालत आप देख रहे हैं, ड्यूड काफ़ी गंदा गंदा हो रखा है, पर है क्या, क्योंकि इसकी सर्जरी हुई है तो इसको हम कुछ नहला नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते। बस अब ये कुछ दिनों में और हील हो जाएगा। धर्मशाला बहुत ही एक वेट जगह है और मानसून में तो खास कर तो इंसिजन हील होने में बहुत टाइम लग रहा है। जब इंसिजन हील हो जाएगा तो आ, ये इसके जो अडॉप्टर हैं जंग बहादुर जी, वो इसको ले जाएंगे। हमें इसको तब बेहोश करना पड़ेगा, तब हम इसको नहला धुला भी देंगे। ये डॉक्टर अंकित जो हैं इस समय बेगम के पास जा रहे हैं। बेगम का आपने वीडियो देखा होगा मेरे पर्सनल Instagram पे कि बेगम चलना सीख रहा था। अब बेगम जो है और और वेट अपने पैरों पे ले रहा है। By the way doctor Ankit के ही एक दोस्त हैं डॉक्टर हिमांशु, जो फर्स्ट सितंबर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तो we will be able to do even more good. और क्या कहते हैं, नैन्सी जो है, नैन्सी इस समय अपने कैनल में, ओह बाय the way Amit ने भी शायद अपना home stage home base change कर रहा है। <laughs> नैन्सी साथ वाले कैनल में है, तो नैन्सी को हमने स्टरलाइज करने की कोशिश की पर उसका एनेस्थीसिया फेल हो गया। डॉक्टर अंकित बताएंगे क्यों और साथ ही में क्या इसका अब उपाय है।
उसका हार्ट रेट जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर रहा था और उसको मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल हो रहा था हमारे लिए। तो अब जो है हमारे पास गैस एनेस्थीसिया आ रहा है तो प्रोपोफोल और उन चीज़ों को हम यूज़ करके जो है उसका बाद में सर्जरी कर देंगे।
जी, तो हमारे पास गैस एनेस्थीसिया आ रहा है, which is a much better and safer way to put dogs under. उसके बाद जो यहाँ पे धरती का मैं आपको बताऊं तो धरती ने जब हम इसको खड़ा करते हैं हॉइस्ट पे तो ये वेट जो है लेती है थोड़ी देर के लिए, फिर छोड़ देती है। पर आप देखेंगे, मुझे नहीं पता आप नोटिस कर पा रहे हैं नहीं, पर ये पहले से कमज़ोर हो गई है, तो हम बहुत ज़्यादा होपफुल नहीं है। दूसरी बात ये जो मारुति है, वन ऑफ द बुल्स जिसने शू पहना हुआ था, वो नहीं बचा, क्योंकि होता क्या है जब फुट इंजरी होती है तो सेप्सिस के चांसेस बहुत हाई होते हैं, स्पेशली जब एनिमल्स की कॉन्सेंट्रेशन इतनी ज़्यादा हो। और इन महा महाराज ने तो ये अपना जूता इस समय उतार ही रखा है। खैर आ, मैं आपको दो और बैलों से मिलवाना चाह रहा था। एक तो पहलवान है, आ, साहिल मुझे बताएगा पहलवान कहाँ पे है? ये पहलवान है ना? हाँ ये रहा पहलवान। और मुझे बंटी से भी मिलवा दियो। ये पहलवान है, देखिए पहलवान को कितना बड़ा जख्म है। अब ये ह्यूमन क्रुएल्टी का केस है, तो साल में हर बार ही एक बार ही कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि भाई गाय बैल पे अटैक हो रहा है। तो हमें पता लगा था कि एक एरिया जहाँ गाय बैल का अटैक हो रहा है वहाँ गए, हमने फुटेज भी ली, लास्ट टाइम भी न्यूज़ में आया था, पुलिस ने भी सबको वार्निंग दी थी, पर लोग मानते नहीं हैं। ये बंटी है स्ट्राइप वाला, अरे बड़ा सुंदर है ये बंटी है, पर इसका, इसको जो लेके आया बंदा जिसने रेस्क्यू किया, इसके, इसके पैर में ना इंजरी है, तो इसने शू पहन रखा है। जो लेके आया है वो चाहता है कि उस, इसका नाम बंटी का नाम उसी के नाम पे रखा जाए। क्या नाम है उनका? सोनू। तो उनका नाम सोनू है, तो बंटी इसका कोड नेम रहेगा और अब आज से इसका नाम <clears throat> सोनू हो जाएगा। बाय the way Ravinder भी आपको यहीं नज़र आ रहे होंगे। रविंदर ने फार्म टीम छोड़ के ये एनिमल टीम ज्वाइन करना प्रेफर किया है। वैसे हमें यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि जानवर हमारे बहुत ज़्यादा हो रखे हैं, प्लस अब हमारे पास दो वेट्स होंगे तो हमें मोर सपोर्टिंग स्टाफ चाहिए रहेगा, खासकर क्योंकि अब बॉबी हमारे साथ काम नहीं कर रहा, तो ताकि हम और रेस्क्यूज़ कर पाएँ। ये लोग ईनी मीनी माइनी मो हैं, ये एक्चुअली इनमें तीन ही दिख रहे हैं, मुझे चौथा तो दिख नहीं रहा। चौथा अलग है क्योंकि उसकी कंडीशन थोड़ी ठीक नहीं है। इनमें से एक को मैगट वुंड है। I am sorry, मुझे तो ये सारे एक जैसे ही दिख रहे हैं। राधा को पता होगा, वो इन्हें रोज़ दूध पिलाती है।
ये मो ही है। मो की तबीयत ठीक नहीं है।
मो ये है, मो की तबीयत ठीक नहीं है। इसकी शक्ल तो हम दिखा सकते हैं ना।
लग रखा है।
मो की तबीयत क्यों ठीक नहीं है आप मुझे बताओगे राधा थोड़ा प्लीज़? राधा
हाँ जी हाँ जी भैया, ये मो है थोड़ा, देखो इसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, हम इसको न्यूरोकाइन वगैरह दे रहे हैं।
तो ज़्यादा इसकी डिटेल नहीं है, इसका बेसिकली ये कि शेक्स है ना, और इसका टेम्प भी ज़्यादा है,
हाँ जी, तो इसको हम सेपरेट रख रहे हैं।
इसलिए इसको सेपरेट रखा हुआ है। हमें पता नहीं है कि हो क्या रहा है। जिसको मैगेट वुंड है इनमें से आ, मी, मी, मीनी को, वो, वो पहले से मच बेटर है।
वो मिनी है। हाँ जी
आप एक बार दिखाओगे राधा अपने हाथ में?
हाँ जी, एक मिनट।
राधा एक बार हाथ धो ले क्योंकि उसने मुंह को हैंडल किया है। ये जो प्रैक्टिसेस हैं हर जानवर के बीच में हाथ धो लेना, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, पर इससे ऑफ कोर्स लाइफ्स बचती हैं।
इनफैक्ट जर्म थ्योरी के आने से पहले आपको पता है जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट था इसीलिए हाई था कि जो डॉक्टर्स थे वो ऑटोप्सी करते थे, उसके बाद डायरेक्टली डिलीवरीज करते थे बिना हाथ धोए। जी हाँ, इसका मैगट वुंड,
ये है, ये था, अब तो ये रिकवर हो गया।
ओ वाह, इसकी बिफोर आफ्टर पिक्चर्स दे, दे देना मुझे, ठीक है। आ, एक सेकेंड मैं अपने नोट्स चेक कर लूँ कि मैं कुछ मिस तो नहीं कर रहा। ओके हाँ, मेरे को गुगलू राणा का फ़ोन आया था, वो यहाँ घरों में रहते हैं, मेरे मित्र ही हैं। वो कह रहे थे वहाँ पे बड़ी सारी गाय कोई छोड़ गया है और सारी वो काली काली गायें हैं। आप देखेंगे अक्सर जो ज़्यादातर गाय बैल यहाँ पे काले ही होते हैं। तो वो कह रहा है कि अंधेरे में दिखते नहीं हैं, तो रिफ्लेक्टिव कॉलर्स अगर मिल जाए तो अगर आप लोग हमें रिफ्लेक्टिव कॉलर्स भेज सकते हैं गाय के लिए तो that will be super. हम वहाँ जाके, एक तो हम जो रिलीज़ करते हैं उन्हें भी पहनाते हैं, तो हमारे पास पाँच छः ही बचे हैं, पर हम वहाँ जाके पूरा एक कैंपेन सा कर सकते हैं और जितनी गाय अबैंडन हुई हैं घरों में गुगलू के घर के पास, उनको हम रिफ्लेक्टिव कॉलर्स पहना सकते हैं। ओके, और दूसरा ये कि जो लैला है हमारी, जो है ना यहाँ पे जो छोड़ गया था कोई, उसके पैर में ना चोट लगी हुई है। तो चोट तो नहीं लगी एक्चुअली, वो लंगड़ा के चल रही है। तो मैंने पूछा, मैं तो खैर मुझे तो ज़्यादा मेडिकल एक्सपीरियंस नहीं है, तो मैंने पूछा तो मुझे यही बताया गया है कि ये जो ब्रॉयलर चिकन्स होते हैं ना, तो इन्हें जिस हिसाब से पाला, जिस हिसाब से इन्हें पैदा किया गया होता है, ब्रीड किया गया होता है, तो ये वेट नहीं ले पाता है अपना, because लोगों की कोशिश होती है कि जल्दी से जल्दी ये बड़े हो जाएं, क्योंकि ये वेट के अनुसार बिकते हैं, भाई लोगों ने तो खाना है ना, तो इस हिसाब से उनको ये प्रॉब्लम्स रहती हैं। तभी जब ये आए थे तो ये तीन थे, अलिफ, लैला और मटको। अलिफ और मटको जो हैं वो मेल्स हैं। तो Alif passed away because like I said कि इन लोगों की हालत जो है ठीक नहीं रहती, ये देसी मुर्गों की तरह नहीं है जो फ्री पैदा हुए हों। तो अब इस समय मटको तो तसल्ली से घूम रहा है, ये थोड़ा डराता है तो मैं इससे दूर ही रहूँगा। और लैला जो है बेचारी वो लिम्प कर रही है, इसलिए ये चलना अवॉइड ही कर रही है। अच्छा, अगर आप हमारी सारी गतिविधियां फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा साक्षी वाली पूरी बात। तो साक्षी जो है वो अपने मॉम डैड के यहाँ चली गई हैं और आज से उसने फिर से जॉब पे आना शुरू कर दिया है। तो आज हमारे यहाँ पुलिस भी आई हुई है, वो भी अपना बयान ले रहे हैं या जो भी कर रहे हैं। तो मैं आपको कैमरे पे तो नहीं ले जा पाऊँगा। दूसरा, शिवानी की टीम में एक नई लड़की ने ज्वाइन किया है, मैं शिवानी से पूछ के बताता हूँ। सु, सुजल जिन्होंने नया ज्वाइन किया उनका क्या नाम है, कहाँ पे है वो?
मीनू खड़े हो जाओ बेटे।
ये मीनू है, मीनू डिम्पल की फ्रेंड है, इन्होंने प्रोडक्ट ज्वाइन किया है। इस समय साक्षी इनको एम्ब्रॉयडरी सिखा रही है, तो साक्षी एम्ब्रॉयडरी सिखा रही है। And then in other news, Ian जो है, ईएन का वीज़ा समाप्त हो रहा है, तो शायद ये सितंबर में चले जाएंगे। तो there is a lot of people coming and going. Sid का लास्ट डे इज़ अगस्त ट्वेंटियथ। तो आज हमारा ये लास्ट अपडेट वीडियो है जिसमें हमें सिड का ब्यूटीफुल चेहरा दिखेगा। आई थिंक इतना ही, अब इतने ही अपडेट्स थे मेरे पास। और, अ, मैं एक बारी फिर भी चूल्हे पे चलता हूँ, वहाँ पे देख लेते हैं कि वहाँ पे कुछ ऐसा हो रहा है जो मैं आपको बता सकूँ। उसके अलावा सॉरी उस
बिफोर शादी यहाँ।
ओहो चूल्हे पे तो पूरा मेला सा लगा है। ये जो बच्चा झूले में सोया हुआ है ये परी है, ये रिया है। इन लोगों को, परी को तो नहीं, रिया को इंग्लिश पढ़ाने बहुत जल्द हमारे को एक जो लड़की है वो ज्वाइन कर रही हैं। और ये नकाबपोश कौन है? डिम्पल? अच्छा, आप पहचान में नहीं आ रहे। अरबी कट रही है। आपने हाथों में तेल लगाया हुआ है, तो हाथों में इन्होंने तेल इसलिए लगा रखा है ताकि खुजली ना हो।
हाँ जी सर।
ममता दीदी भी कुछ तो प्रिटेंड कर रही हैं करने का। छोले, जब अभी कैमरा उधर था तो ममता दीदी यहाँ कॉमिक्स पढ़ रही थी बैठ के। दिलवर भैया डॉग्स का खाना बना रहे हैं और वीना मेरे ख्याल से टोफू बना रही है। तो आपने अब टोफू फाड़ दिया है, तो इन्होंने सोया मिल्क जो है वो फाड़ दिया है फिटकरी से, फिटकरी से फाड़ा है।
हाँ जी। हाँ जी।
और अब जैसे दूध फाड़ते हैं पनीर बनाने के लिए, बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही अब सोया पनीर बना रहे हैं। बहुत ही जल्द गांव में हम सिखाना शुरू करेंगे कि कैसे सोया पनीर बनाना है, कैसे ब्रेड बनाना है। आंटी आप हर बार अपडेट पे रह जाते हो। और आंटी जो हमारी one of the first employees हैं, जिनकी वजह से फार्म सारा साफ दिखता है। And on this note I will end the video. Thank you for watching.